नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Akshar Sansthan के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। पिछले वीडियो लेक्चर में आपने देखा कि ras sampraday क्या होता है, ras sampraday में रस क्या होता है, रस के अंग क्या होते हैं और रस के प्रकार कितने होते हैं। इसी श्रृंखला में आज हम शुरुआत कर रहे हैं कक्षा की श्रृंगार रस में, श्रृंगार रस से। श्रृंगार रस में समझने वाली बात सबसे पहले तो इसकी वर्तनी से है, क्योंकि श्रृंगार रस की वर्तनी कुछ विद्यार्थी इस तरह से लिखते हैं और कुछ विद्यार्थी इसकी वर्तनी इस तरह से लिखते हैं, और दोनों की दोनों वर्तनियाँ यहाँ पर अशुद्ध हैं। श्रृंगार रस की शुद्ध वर्तनी ये होती है। मुख्य रूप से हमारे रस में आते हैं। श्रृंगार रस की परिभाषा होती है किसी व्यक्ति के हृदय में विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से रति नामक स्थायी भाव उत्पन्न होता है तो उसे श्रृंगार रस कहते हैं। ये परिभाषा हमारे पास ऐसी परिभाषा है कि इस परिभाषा में अगर हम रति शब्द के स्थान पर किसी अन्य रस के स्थायी भाव को रख दें तो ये परिभाषा किसी अन्य रस की बन जाएगी। जैसे अगर मैं इस परिभाषा को परिवर्तित कर कर ऐसा बोलूं कि किसी व्यक्ति के हृदय में विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से हास नामक स्थायी भाव उत्पन्न होता है तो उसे हास्य रस कहते हैं। अगर यहाँ पर रति शब्द का प्रयोग करेंगे तो यहाँ पर श्रृंगार हो जाएगा, इसके अतिरिक्त किसी और स्थायी भाव का प्रयोग करेंगे तो उसी का रस हो जाएगा। अर्थात केवल एक परिभाषा से हम सभी ग्यारह रसों की परिभाषाएं बना सकते हैं। श्रृंगार रस के बारे में मुख्य बात कि इसे रसराज कहा जाता है। रसराज अर्थात रसों का राजा। इसे रसपति कहा जाता है, पति अर्थात राजा। तो रसराज और रसपति का अर्थ एक ही होता है। तथा इसे आदि रस भी कहते हैं। आदि शब्द का मतलब होता है प्रारंभिक या पहला। जैसे आपने सुना होगा आदि मानव, आदि मानव में आदि शब्द का मतलब पहला मानव है। यही आपने जैनों में चौबीस तीर्थंकर सुने होंगे। चौबीस तीर्थंकरों में जो पहले तीर्थंकर है ऋषभदेव, उनका नाम भी आदिनाथ था, अर्थात पहले नाथ। इन सभी बातों से हम ये निष्कर्ष निकालते हैं कि आदि शब्द का अर्थ होता है प्रारंभिक। तो श्रृंगार रस को रसराज, रसपति या आदि रस भी कहते हैं। इनके प्रकारों पर अगर हम बात करें तो इसके दो प्रकार हैं, एक संयोग श्रृंगार और दूसरा वियोग श्रृंगार। श्रृंगार इसे विप्रलंब श्रृंगार भी कहा जाता है। अब संयोग श्रृंगार के उदाहरणों को समझते हैं। पहला उदाहरण लिखा है, राम को रूप निहारती जानकी, कंगन के नग की परिछाही, यातय सभी सुधि भूल गई, कर टेक रही पलटारत नाही।
जब हम ऐसी कोई पंक्ति देखते हैं तो पहली नज़र में हमें इस पंक्ति का कुछ भी अर्थ समझ में नहीं आता। तो सबसे पहली जिम्मेदारी हमारी ये होती है कि अगर हम इस पंक्ति का अर्थ निकालना चाहते हैं तो इस पंक्ति को कम से कम दो से तीन बार हम ध्यान से पढ़ें और उसके बाद अगर हमें मुख्य मुख्य शब्द मिलते हैं तो हमें उनका अर्थ निकालने का प्रयास करना है। समझिए कैसे। लिखा है राम को रूप, समझ में आ रहा है, निहारती, निहारने का मतलब देखना, कौन? जानकी। तो राम को रूप निहारती जानकी, माता जानकी किसका रूप निहारती हैं? राम का। कंगन के नग की परछाई, सीधे नहीं देख रही हैं, अपने कंगन के नग की परछाई में उनका रूप निहार रही हैं। और उसे देखने के बाद यातें सभी सुधि भूल गई, जो भी याद थी सब भूल गई। कर टेक रही, कर मतलब हाथ होता है, कर टेक रही, पल टारत नहीं, पल अर्थात आंखें, आंखों को झपका नहीं रही है। एक बार फिर से समझते हैं, राम को रूप निहारती जानकी, अर्थात भगवान राम का रूप निहार रही हैं, उन्हें देख रही हैं कौन? माता जानकी, अपने कंगन की नग की परछाई में, और उसे देखकर सभी सुधि भूल गई हैं और अपने हाथों को टेक रही लेकिन पलकों को टार नहीं रही हैं। अब ये उदाहरण अगर हमारी परीक्षा में आता है तो इससे हम कैसे निकालेंगे कि श्रृंगार रस है? तो श्रृंगार रस में सदैव ही नायक और नायिका की बात होगी। हमने दो प्रकार देखे, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। संयोग श्रृंगार में हमेशा ही नायक और नायिका के मिलन की बात होगी और वियोग श्रृंगार में नायक और नायिका के बिछड़ने का या किसी दूर देश में जाने का वर्णन होगा। तो यहाँ पर अगर आप समझो तो नायक हैं भगवान राम और नायिका है माता सीता। जो जब माता सीता ने, माता जानकी ने भगवान राम को अपने कंगन के नग की परछाई में देखा तो सब कुछ भूल गई। और व्यक्ति जब श्रृंगार में, रति में या प्रेम में होता है तब ऐसी स्थितियां बनती हैं कि लगातार बिना पलकों को झपकाए देखता है। तो मेरे ख्याल से ये उदाहरण आपको समझ में आया होगा। अगला उदाहरण देखते हैं। देखिए, बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सौह करें भौहन हंसें, then कहे नटी जाए। वही प्रक्रिया होगी। अगर आप एक बार पढ़ोगे तो शायद आपको चीज़ें समझ में ना आए, लेकिन अगर आप ध्यान से समझो, लिखा है बतरस, चलिए मान कर चलते हैं शब्द का अर्थ आपको नहीं पता। लालच लाल की, किसी लाल की, किसी बात की लालच की बात चल रही है। अब यहाँ से हम बतरस शब्द का अर्थ निकालेंगे। लिखा है मुरली धरी लुकाए, मुरली लुका ली गई है, मतलब छुपा ली गई है। मुरली किसके पास होती है? भगवान कृष्ण के पास। इसका मतलब है कि यहाँ पर भगवान कृष्ण की बात चल रही है। बतरस शब्द का मतलब होता है बात।
बतरस लालच लाल की, मतलब कि भगवान श्री कृष्ण से बात करने की लालच में गोपियों ने उनकी मुरली को छुपा लिया है, मुरली धरी लुकाए। और जब भगवान कृष्ण उनसे मांगने आते हैं तो गोपियां सौह करती हैं। सौह मतलब कसम खाना होता है। भौहन हंसें, अपनी भौहों से हंसती हैं। और जब भगवान कृष्ण कहते हैं कि मुझे मेरी मुरली वापस लौटा दो, तो देन कहे नटी जाए, अर्थात गोपियां मना कर देती हैं। तो एक प्रकार से आप समझोगे तो यहाँ पर भी कौन सा रस निकलता है, श्रृंगार रस निकलता है। अगला जो उदाहरण हमारे पास है, ये रीतिकाल के सबसे ऐसे व्यक्ति जो श्रृंगार रस में जिन्होंने प्रचुर मात्रा में लिखा, बिहारी। ये बिहारी की पंक्ति है। आपने एक मुहावरा सुना होगा, गागर में सागर भरना। ये उदाहरण उस मुहावरे पर सटीक बैठता है। ये लिखा है, कहत नटत रीझत खीजत मिलत खिलत लजियात, भरे भवन में करत हैं नैनन ही सब बात। समझते हैं, लिखा है कहत, फिर लिखा है नटत। नायक नायिका हैं और ऐसे किसी स्थान पर है जहाँ पर शायद भीड़ भाड़ ज़्यादा है, लेकिन बात करना अलाउ नहीं है। और आखिरी में लिखा है नैनन हूँ सो बात, मतलब कि सब बात किससे करते हैं, नैनों से, अर्थात आंखों से बात कर लेते हैं। मुख से एक भी शब्द नहीं बोल रहा है। नायक नायिका से आंखों से ही कहता है, कहत। हो सकता है कहीं मिलने की बात चल रही होगी। नायक नायिका से कहता है कि चल मिलते हैं। नायिका आंखों से ही मना कर देती है नटत, लेकिन शायद नायक नायक को उस मनाही में कहीं ना कहीं हामी दिखती है, इसलिए उस बात में वो रीझ जाता है, तो रीझत। और जब नायक रीझ जाता है तो नायिका सोचती है कि जब मैंने इसे मना कर दिया उसके बाद भी ये रीझ गया, तो इस बात पर नायिका खींच जाती है। तो हुआ कहत, नायक कहता है, नायिका मना करती है नटत, नायक रीझ गया तो रिझत, और नायिका खिंच जाती है तो खिजत। और फिर दोनों की नज़रें मिल जाती हैं तो मिलत, और जैसे ही दोनों की नज़रें मिलती है दोनों का चेहरा खिल जाता है, खिलत, और नायिका जो है उसे शर्म आ जाती है, वो लजिया जाती है, इसलिए लजियात। कहत नटत रीझत खीजत मिलत खिलत लजियात, भरे भवन में करत हैं नैनन हूँ ही सब बात, कि दोनों ने केवल आंखों से बातें कर ली। तो ये कुछ उदाहरण हैं संयोग श्रृंगार के। किसी भी रस के उदाहरणों को पहचानने के लिए सबसे पहले हमें यही करना है कि पहले उस उदाहरण को दो से तीन बार ध्यानपूर्वक पढ़ना है और फिर उसका मुख्य मुख्य शब्दों का अर्थ निकालने का प्रयास करना है। एक बार अगर हम मुख्य शब्दों के अर्थ निकाल लेंगे तो फिर हमें ये प्रतीत होगा कि नायक नायिका के बीच में अगर मिलन का वर्णन हो रहा है तो ऐसी स्थिति में कौन सा रस होगा, संयोग श्रृंगार रस।
संयोग श्रृंगार के बाद अब हम समझते हैं वियोग श्रृंगार को। जैसा कि संयोग श्रृंगार में हमने देखा नायक नायिका के मिलन का वर्णन होगा, वैसे ही वियोग श्रृंगार में नायक और नायिका के बिछुड़ने का या किसी दूर देश में रहने का वर्णन होगा कि नायिका इस देश में और नायक किसी दूर देश में चला गया, तो उस स्थिति को भी हम वियोग श्रृंगार के अंतर्गत रखते हैं। उदाहरण से समझते हैं। पहला उदाहरण लिखा है कि आंखों में प्रिय मूर्ति थी, भूले थे सब भोग, हुआ योग से भी अधिक उसका विषम वियोग। समझना, आंखों में प्रिय मूर्ति थी, किसकी मूर्ति थी आंखों में? आंखों में मूर्ति कब होती है? जब लोग आमने सामने होते हैं। इसका मतलब कि दोनों आंखों में प्रिय मूर्ति थी का मतलब होगा कि दोनों आमने सामने थे और भूले थे सब भोग, कि जितनी भी बातें थी, जितने भी भोग थे, सब कुछ भूल चुके थे। स्थिति थी कौन सी? संयोग श्रृंगार की, कि आंखों में प्रिय मूर्ति थी, भूले थे सब भोग, हुआ योग से भी अधिक उसका विषम वियोग। यहाँ तो शब्द ही आ गया क्या? वियोग। ऐसे ही कुछ शब्द अगर हमें किसी उदाहरण में मिल जाए तो हम सीधे बता दें कौन सा रस होगा यहाँ पर, वियोग श्रृंगार रस। अगली पंक्ति है, हे खगमृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृगनयनी। ये पंक्ति शायद आपने पहले भी सुनी होगी, अगर नहीं सुनी है तो ये पंक्ति उस समय की है जब रावण माता सीता का हरण करके ले जा लिया था और भगवान राम को जानकारी नहीं थी कि माता सीता कहाँ है, तो उनके मार्ग में जो भी पशु पक्षी या पत्थर पहाड़ जो भी आ रहे थे वो उनसे पूछ रहे थे कि मेरी सीता कहाँ है। तो हे खग, खग अर्थात होता है पक्षी, मृग अर्थात हिरण, मधुकर श्रेणी, श्रेणी अर्थात पर्वत। तो हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृगनयनी। तो माता सीता के वियोग में भगवान राम पक्षी हिरण और पहाड़ों से भी पूछ बैठे हैं कि क्या तुमने सीता को देखा है। तो ये स्थिति कहलाती है वियोग श्रृंगार की। मुख्य रूप से अगर हम देखें तो श्रृंगार रस दो ही प्रकार का होता है, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। लेकिन एक विद्वान हुए जिनका नाम था रुद्रट। रुद्रट ने श्रृंगार रस के चार प्रकार बताए, जिसमें पहला प्रकार था संयोग श्रृंगार, दूसरा प्रकार था वियोग श्रृंगार, तीसरा प्रकार था प्रकाश श्रृंगार और चौथा प्रकार है प्रच्छन्न श्रृंगार। मूल रूप से दो ही श्रृंगार माने जाते हैं, संयोग और वियोग। किंतु परीक्षा में कभी ऐसा प्रश्न भी आ सकता है कि बताइए विद्वान रुद्रट के द्वारा श्रृंगार रस के कितने प्रकार माने गए, तो आपका उत्तर होगा चार, और संयोग और वियोग के साथ दो जुड़ जाएंगे, प्रकाश और प्रच्छन्न। तो श्रृंगार रस के बारे में इतनी जानकारी मेरे ख्याल से आपके लिए पर्याप्त है। अगर इसके अतिरिक्त आप और कुछ जानकारी चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और हमारी ऑफलाइन क्लासेस से भी जुड़ सकते हैं। आपने बड़े ध्यान से सुना, आप सभी का धन्यवाद।